जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नया एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों आज हम सीखेंगे tally ERP nine में परचेज और सेल्स एंट्री कैसे करते हैं igst के साथ में। दोस्तों सी जी एस टी पे तो परचेज और सेल्स का एंट्री आपने बहुत सारा देखा होगा, लेकिन आज हम इंटर स्टेट यानी अगर हम अदर स्टेट में अगर ट्रांजैक्शन करते हैं किसी दूसरे स्टेट में तो उसमें हम igst कैसे चार्ज करते हैं और igst पे परचेज और सेल्स की एंट्री हम कैसे करते हैं, तो ये चीज़ आज हम क्लियरली डीपली सीखने वाले हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, 110% आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह का एजुकेशनल वीडियो आपको पर डे मिलता रहेगा। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्रिएट में चलते हैं, टैली को ओपन कर लिए हैं। क्रिएट में जा करके एक बिल्कुल फ्रेश तरीके से ए एस डी के नाम से कंपनी बनाते हैं। कंपनी इंडिया की है और स्टेट हम यहाँ से बिहार सेलेक्ट कर लेते हैं, राइट, स्टेट बिहार। इंटर करते हैं, पिन कोड नंबर भी डाल लीजिए। इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं और कोई चेंजिंग नहीं करते हैं, पासवर्ड वगैरह हम फिलहाल नहीं डालते हैं। डायरेक्ट ए एस डी के नाम से मेरी ये कंपनी है, जिसमें हम कोई ट्रांजैक्शन करेंगे, सामान का परचेज और सेल्स की एंट्री करेंगे और उसमें साथ में हम igst चार्ज करना सीखेंगे कि अगर एक मतलब राज्य से दूसरे राज्य में अगर हम ट्रांजैक्शन करते हैं या एक देश से भी दूसरे देश में ट्रांजैक्शन करते हैं तो वहाँ पे igst हम लोग यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं inter state goods and service tax. तो ये कैसे हम लोग चार्ज करेंगे, आइए देखते हैं। हमने यहाँ पे ए एस डी के नाम से कंपनी बना लिया। कंपनी एक चार तेईस से लेकर इकतीस तीन चौबीस तक काम कर रही है और यहाँ पे हम लोग कंपनी इन्फो में हैं। आपको यहाँ से क्वाइट बटन पे क्लिक करके गेटवे ऑफ टैली पे आ जाना है या कीबोर्ड से एस्केप भी प्रेस कीजिएगा तो भी गेटवे ऑफ टैली में आ जाइएगा। तो यहाँ से गेटवे ऑफ टैली पे रहते हुए आपको यहाँ से जाना है फीचर्स ऑप्शन में। फीचर्स में जाने के बाद यहाँ से स्टैटरी टैक्सेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर सेलेक्ट करके एंटर करेंगे तो इस तरह का फीचर्स आपको दिखाई देगा। यहाँ से gst को यस करेंगे और सेट अल्टर gst डिटेल्स को भी यस करेंगे। उसके बाद स्टेट हम यहाँ से बिहार सेलेक्ट करेंगे, gst नंबर जो भी होगा, रैंडम अगर नहीं भी होगा तो कीबोर्ड से ऐसे ही कुछ टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद एप्लीकेशन फ्रॉम डेट होगा और बाद बाकी ऑप्शंस को नो रखेंगे और इसे हम इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद फिर हम इस स्क्रीन पे आ जाएंगे, एक बार और इंटर करके फाइनल एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों ऑलरेडी ये जो मेरी ए एस डी की कंपनी है इसमें gst एप्लीकेबल हो चुका है, gst यस हो चुका है। अब हम आसानी से igst पे काम कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, लेज़र में जा करके कुछ लेज़र बनाने होंगे। तो लेज़र कैसे बनेगा, तो गेटवे ऑफ टैली में रहते हुए यानी टैली को होम पेज में रहते हुए gateway of Tally accounts info में जाना है, फिर आपको लेज़र पे क्लिक करना है, फिर आपको क्रिएट पे क्लिक करना है। अब आपको कुछ लेज़र की ज़रूरत पड़ेगी, परचेज करना है तो एक परचेज का लेज़र बनेगा। ये अंडर जो है परचेज अकाउंट में जाता है तो परचेज अकाउंट को सेलेक्ट करना है। इन्वेंट्री वैल्यू आर इफेक्टेड, इसमें कुछ नहीं करना है आपको, ये ऑप्शन आपका जैसे है वैसे रहेगा, यानी यस था यस रहेगा।
और यहाँ से type of ledger not applicable डालते हुए gst को अप्लीकेबल करेंगे। डिटेल्स हम यहाँ से क्या कर लेंगे, यस कर लेंगे, या पहले से बाय डिफ़ॉल्ट नो रहेगा। यस करते हुए डिस्क्रिप्शन पूछेगा तो हम गुड्स लिखेंगे, एच एस एन कोड में H S N code type करेंगे। एच एस एन कोड डालने के बाद इंटर करेंगे तो यहाँ से आपका gst का ऑप्शन दिखेगा, gst गुड्स, ये नो रहेगा। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में हमें परचेस टैक्सेबल को सेलेक्ट करना है क्योंकि ये लेजर परचेस का है। तो हम यहाँ से सबसे नीचे ऑप्शन दिखाई देगा परचेस टैक्सेबल। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे परचेस टैक्सेबल डालना था, लेकिन यहाँ पे देखिएगा इंटीग्रेटेड टैक्स आपका और सेंट्रल स्टेट टैक्स पूछ रहा है, तो ये अलग-अलग नहीं होता है, यहाँ पे आपको एक ही टैक्स होता है इंटीग्रेटेड। तो इस फॉर्मेट को मुझे चेंज करना होगा। तो चेंज करने के लिए हमें एफ ट्वेल्व प्रेस करना है। एफ ट्वेल्व प्रेस करने के बाद सबसे नीचे का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है show all G S T tax type, इसको नो कर देना है और नो करके इंटर कीजिएगा तो आपको इतना ही सारे ऑप्शंस पूछे जाएंगे। अब हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं nature of transactions inter state purchase taxable, ये वाला option inter state purchase taxable, क्योंकि जो मुझे काम करना है igst पे काम करना है। दोस्तों अगर यही काम gst पे करना होता जिसमें सी जी एस टी और एस जी एस टी पे वर्क करना होता तो मुझे ये परचेस टैक्सेबल सेलेक्ट करना होता। तो हमें यहाँ से सेलेक्ट करना है inter state purchase taxable, enter करना है। टैक्सेबिलिटी टैक्सेबल रहेगा, ये दोनों ऑप्शन नो रहेंगे। उसके बाद रेट हम 18% पे काम कर रहे हैं क्योंकि मेरा ऑल ओवर टैक्स जो है वो 18% रहेगा, तो 18% सेलेक्ट करके इंटर करेंगे। टाइप और सप्लाई में गुड्स लेंगे क्योंकि गुड्स सप्लाई करेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। एक लेजर बनेगा सेल्स के नाम से, ये अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में। इंटर करने के बाद नो यस रहेगा ऑप्शन, ये type of ledger not applicable, GST applicable करेंगे। डिटेल्स को हम यहाँ से यस कर लेंगे, ये पहले से ऑप्शन नो रहता है तो इसे हम यस करेंगे और इंटर करेंगे। डिस्क्रिप्शन में फिर से गुड्स टाइप करेंगे, एच एस एन में कोई नंबर टाइप करेंगे और नेचर ऑफ ट्रांजैक्शंस में से इंटर स्टेट सेल्स टैक्सेबल को सेलेक्ट करेंगे। अब इसमें खोजिए कहाँ मिलेगा इंटर स्टेट सेल्स टैक्सेबल, ये वाला ऑप्शन है, इंटर करेंगे। उसके बाद टैक्स 18% सेल्स में भी लगेगा, केस 0%। टाइप और सप्लाई को गुड्स सेलेक्ट करते हुए हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। एक लेजर बनेगा igst के नाम से, इंटर करेंगे, ये जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, तो इसे ड्यूटीज एंड टैक्सेज में डालेंगे, यहाँ से gst सेलेक्ट करेंगे और igst इंटर स्टेट यहाँ से इंटीग्रेटेड टैक्स होता है तो इसे हम इंटीग्रेटेड टैक्स को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन 18% चार्ज हो रहा है तो 18% चार्ज करेंगे। Rounding method normal rounding, limit 0 और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों igst ये तीन लेजर था, तीन लेजर मैंने बना लिया। अब एस्केप बटन प्रेस करके आपको गेटवे ऑफ टैली तक आ जाना है। उसके बाद इन्वेंट्री इन्फो में जाना है, फिर आपको स्टॉक यूनिट में जाना है, यानी यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट में जाना है, फिर क्रिएट करना है। यूनिट में हम पीसीएस का यूनिट बना लेते हैं, पूरा नाम पीआईसी होता है। लिखते हुए एंटर करेंगे तो यहाँ से कोड पूछेगा, यहाँ से भी पीसीएस को हम लिख लेंगे, यानी सेलेक्ट कर लेंगे। नंबर ऑफ डेसिमल पहले 0 रहेगा, एक्सेप्ट कर लेंगे। एस्केप से फिर बैक जाएंगे, बैक जाने के बाद स्टॉक ग्रुप में जाएंगे, इंटर करेंगे और फिर क्रिएट करेंगे। एक ग्रुप बना लेते हैं, सपोज मान लिया जाए कंप्यूटर के नाम से, इंटर करते हैं। ये अंडर प्राइमरी में जाएगा, ये दोनों ऑप्शन इसके नो रहेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे।
एस्केप से फिर बैक जाएंगे, अब जाएंगे स्टॉक आइटम में, फिर इंटर करेंगे, फिर क्रिएट करेंगे। अब हम स्टॉक आइटम बना लेते हैं माउस के नाम से, इंटर करेंगे, ये अंडर कंप्यूटर में जाएगा, यूनिट इसका पीस होता है। उसके बाद स्टैंडर्ड रेट नो रहेगा, gst अप्लीकेबल सेलेक्ट करेंगे और डिटेल्स में यस लिखेंगे, डिस्क्रिप्शन में फिर गुड्स लिखेंगे, H S N code type कर लेंगे जो मेरा था, कैलकुलेशन टाइप ऑन वैल्यू और टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल को सेलेक्ट करेंगे। ये दोनों ऑप्शन नो रहेंगे और परसेंटेज 18 रहेगा। यहाँ से केस 0%, टाइप और सप्लाई में गुड्स रहेगा और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। माउस के बाद एक K U I B O R D एक कीबोर्ड बना लेते हैं। कीबोर्ड भी अंडर जाएगा कंप्यूटर में, यूनिट होगा इसका पी सी एस और GST applicable, details details same चीज़ वही डाल लेना है, गुड्स कीबोर्ड का H S N code, no on value taxable, taxability और इंटर करने के बाद परसेंटेज 18 0 और टाइप और सप्लाई में गुड्स रखते हुए एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों ये सारे आपके बन चुके हैं। स्टॉक आइटम भी मैंने दो बना लिए कीबोर्ड और माउस के नाम से। अब हम इसका ट्रांजैक्शन igst के साथ में करेंगे। तो इसके लिए मुझे करना क्या होगा, एक पार्टी का नाम बनाना होगा जिस पार्टी को हम दूसरे राज्य में क्या करेंगे, बेचेंगे। तो उसके लिए फिर से मुझे एक पार्टी नाम बनाने के लिए अकाउंट्स इन्फो में जाना है, लेजर में जाना है और जो पार्टी अभी मुझसे खरीदने आया वो पार्टी है सपोज उत्तर प्रदेश का, तो उसमें हम igst चार्ज करके सामान को परचेज करेंगे। तो अभी जो है हमको सामान उत्तर प्रदेश से खरीदना है, मेरी कंपनी ये बिहार की है, तो हम उत्तर प्रदेश के पार्टी से सामान ले रहे हैं, तो उस पार्टी का पहले नाम बनाएंगे लेजर। तो उसके लिए मुझे जाना होगा गेटवे ऑफ टैली, फिर से हम एक बार बताते हैं, अकाउंट्स इन्फो, लेजर में जाना है और लेजर में जाने के बाद क्रिएट में जाना है। पार्टी का नाम है R A V I Ravi. अब इसकी लेजर हम संडी क्रेडिटर में डालेंगे क्योंकि उसे मुझे परचेस करना है। बिल बाय बिल ऑप्शंस को यस रखते हुए इंटर करेंगे और ये रवि का डिटेल्स है और कंट्री हम उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेंगे। ये रवि कहाँ का है, उत्तर प्रदेश का पार्टी है मेरा। पिन कोड नंबर हम यहाँ पर डाल लेते हैं, उत्तर प्रदेश, इंटर। उसके बाद दोस्तों इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। एस्केप से बैक जाएंगे। परचेज करने के लिए जाना होता है अकाउंटिंग वाउचर में, इंटर प्रेस करना है। परचेज का शॉर्टकट की होता है एफ नाइन, यहाँ से एफ नाइन प्रेस करेंगे, परचेज खुलेगा। Suppliers invoice number, date, party का नाम रवि, इंटर। उसके बाद इंटर करके अगर हम आगे बढ़ते हैं तो लेजर परचेज का सामान एक माउस ले लेते हैं। डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं लिखना है, क्वांटिटी 1200 पीस 150 के रेट से। और दूसरा हम यहाँ ले लेते हैं कीबोर्ड, सपोज 1400 पीस 230 के रेट से, इंटर। एक बार और इंटर करेंगे और यहाँ पे igst चार्ज करेंगे, ऑटोमेटिक 18% igst कट कर लेगा। इंटर करने के बाद रेफरेंस में हम यहाँ नाम डाल लेंगे रवि का, इंटर करेंगे, कोई ड्यू डेट नहीं है तो इसको कोई ड्यू डेट नहीं और इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यह परचेज का ट्रांजैक्शन हो जाता है। अब इसे हम पेमेंट कर लेते हैं। पेमेंट करने के लिए पेमेंट में जाएंगे, हम रवि को यहाँ से सेलेक्ट करते हुए इंटर करेंगे। अमाउंट यहाँ टोटल बताएगा, वो अमाउंट हम यहाँ पे लिख लेंगे 592 थ्री सिक्स ज़ीरो इंटर करेंगे, यहाँ से अगेंस्ट रेफरेंस सेलेक्ट करेंगे, पेंडिंग भी लिखा हुआ आएगा, इसे इंटर करके और हम ये पैसा कैश पेमेंट कर रहे हैं तो कैश सेलेक्ट करते हुए एक्सेप्ट कर लेंगे। तो रवि से परचेज और पेमेंट का काम कंप्लीट हो चुका है। अब हम किसी दूसरे राज्य में सेल्स भी करेंगे। इसके लिए एफ एट प्रेस करेंगे, सेल्स का बॉक्स खुलेगा, रेफरेंस नंबर डालेंगे, पार्टी नेम मुझे डालना होगा। तो पार्टी नेम अगर हम कैश भी डालते हैं तो इसकी जो है कि स्टेट चेंज करनी होगी मुझे, तो यहाँ से स्टेट का ऑप्शन दिखाई देगा आपको। अगर आप कैश में भी बेच रहे हैं, पार्टी का नाम अगर याद नहीं है तो आप कैश में भी बिल बना दीजिए, लेकिन स्टेट उसका चेंज कर लीजिए। तो हम स्टेट मान लिया जाए, हम यहाँ से डाल लेते हैं suppose for example Andhra Pradesh, enter कर लेते हैं और इसे हम सामान को सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मान लिया जाए कीबोर्ड कितना भेज रहे हैं तो कीबोर्ड का एक हज़ार भेज रहे हैं, कितना के रेट से, तो पाँच सौ पचास के रेट से। और दूसरा आइटम है माउस, तो माउस का भी कितना भेज रहे हैं तो एक हज़ार पीस माउस का भेज रहे हैं, कितना के रेट से, तो चार सौ पचास के रेट से, और इसे इंटर करेंगे। एक बार इंटर करके हम igst को चार्ज करेंगे, इंटर ऑटोमेटिक igst कर जाएगा। उसके बाद हम इंटर करेंगे और नरेशन लिखना है तो लिख सकते हैं बीइंग सोल्ड और इसको एक्सेप्ट कर लें। तो ये सेल्स का ट्रांजेक्शन हो गया। अब आपको क्या करना है, ये कैश में ट्रांजैक्शन हुआ तो कैश में रिसिप्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ये ऑटोमेटिक पैसा आपका ऑलरेडी रिसिप्ट में आ जाता है। अब दोस्तों अगर प्रॉफिट एंड लॉस देखना चाहते हैं तो आपको इसके लिए प्रॉफिट एंड लॉस पे जाकर के इंटर करना है। तो अल्ट एफ वन प्रेस करेंगे तो डिटेल बताएगा कि आपने कितने का परचेस किया, कितने का सामान सेल्स किया, कितने क्लोजिंग स्टॉक अभी सामान बचा हुआ है और नेट प्रॉफिट आपको कितने रुपये का हो गया। तो ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। तो दोस्तों इस तरह से हम परचेज और सेल्स का एंट्री करते हैं igst के साथ में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।